खुजली होना भले ही आम समस्या है, लेकिन ज़्यादा समय तक रहने पर यह समस्या पूरे शरीर पर रैशेज व घाव का कारण बन सकती है। ये समस्या स्किन के ड्राई हो जाने पर होती है या फिर किसी स्किन डिजीज़ के कारण। हालांकि ऐसे ही कुछ और गंभीर कारण भी होते हैं जिस वजह से पूरे शरीर पर खुजली की समस्या शुरू हो जाती है। कई बार आयरन की कमी होने, किडनी की बीमारी या फिर thyroid के कारण भी खुजली की समस्या हो सकती है। ऐसे में इस ओर समय रहते ध्यान देना जरूरी है। पूरे शरीर पर खुजली होने पर डॉक्टर cold compress लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा ओवर द काउंटर क्रीम या दवा की मदद से भी आराम मिल सकता है। त्वचा संबंधी कारण। पूरे शरीर पर खुजली त्वचा संबंधी स्थितियों के कारण भी हो सकती है। कई स्किन से जुड़े डिसऑर्डर जैसे कि eczema, hives, psoriasis और कई अन्य बीमारियां जो स्किन व उसके लेयर को प्रभावित करती हैं, पूरे शरीर पर खुजली का कारण बन सकती है। आंतरिक रोग। पूरे शरीर पर खुजली गंभीर बीमारी होने की तरफ भी संकेत कर सकती है। इसमें लिवर की बीमारी, किडनी की बीमारी, अनीमिया, डायबिटीज़, thyroid की समस्या, मल्टीपल माइलोमा या लिम्फोमा आदि शामिल है। मनोवैज्ञानिक कारण। कई बार पूरे शरीर पर खुजली होने का कोई शारीरिक कारण नहीं होता है। कुछ मामलों में मानसिक स्वास्थ्य स्थितियां किसी व्यक्ति को ये अनुभव करा सकती हैं जैसे कि उनकी स्किन पर कुछ हो रहा है, जो खुजली का कारण बन सकती है। Irritation व एलर्जी। अधिकांश मामलों में किसी भी चीज़ से एलर्जी होने पर भी पूरे शरीर पर खुजली हो सकती है। स्किन पर जलन होने के कारण भी कई बार एलर्जी हो सकती है। इस प्रकार की एलर्जी तब होती है जब स्किन एलर्जन के संपर्क में आता है। स्किन पर एलर्जी होने पर पूरे शरीर पर खुजली होने के साथ ही छोटे-छोटे दाने व छाले हो सकते हैं और स्किन लाल हो सकती है। एलर्जन ऐसा सब्सटेंस होता है जो सीधे तौर पर इम्यून सिस्टम पर अटैक करता है। एलर्जी के कई कारण हो सकते हैं, जैसे खाने के पदार्थ से होने वाली एलर्जी भी पूरे शरीर पर खुजली का कारण बन सकती है। निकल से बनी चीज़ों के संपर्क में आने से भी निकल एलर्जी की समस्या हो सकती है। कई बार कपड़ों से भी एलर्जी हो सकती है या फिर पालतू जानवर, केमिकल्स, कुछ ब्यूटी प्रोडक्ट्स, डिटर्जेंट या साबुन भी एलर्जी का कारण बन सकते हैं। पूरे शरीर पर खुजली के कुछ अन्य कारण भी हैं, जैसे पैरासाइट के कारण भी पूरे शरीर पर खुजली हो सकती है। इनमें थ्रेडवर्म से लेकर मच्छर, खटमल व जूं तक शामिल हो सकते हैं। कुछ कैंसर या कैंसर के इलाज के दौरान दी जाने वाली मेडिसिन, कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी व हार्मोनल थेरेपी भी पूरे शरीर पर खुजली का कारण बन सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान महिला के शरीर पर होने वाले हार्मोनल बदलाव और दवाओं के सेवन से भी पूरे शरीर पर खुजली हो सकती है। यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन के कारण भी खुजली हो सकती है। पूरे शरीर पर खुजली का इलाज। पूरे शरीर पर खुजली किस कारण से है उसके आधार पर इलाज करने से लाभ हो सकता है। कुछ मामलों में कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्रीम और ऑइंटमेंट, cold compress या फिर लाइट थेरेपी की मदद ली जा सकती है। खुजली की समस्या होने पर कौन से डॉक्टर को दिखाना चाहिए? खुजली की समस्या होने पर डर्मेटोलॉजिस्ट को दिखाना चाहिए। खुजली की समस्या होने पर कौन सी जांच करवानी चाहिए? सीबीसी यानी कंप्लीट ब्लड काउंट, एलएफटी यानी लीवर फंक्शन टेस्ट, केएफटी यानी kidney function test, CRP, C reactive protein, total IgE, allergy profile, ये सभी टेस्ट डॉक्टर प्रेस्क्राइब कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thanks for watching this video.